गुद मॉर्निंग एरिवन, वेल्टन तो मैं चैनल 555 टारग, हैपी दिवैली तो वाल और आज से स्टार्ट करने कोशिश करी हूँ, इंजल गाइडन्स पाद टोड़े, क्योंकि काफी हद तक बहुत जरूरी लगता है में ये रीडिंग, जहां पे आपको आज के दिन के ल है, यही मेरी मन कामना है और उसी के साथ हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं और आज का बहुत इंपॉर्टन्ट और बहुत प्रॉस्परिटी के दिन के हिसाब से आज की रीडिंग होनी जा रही है, एक ही काड हर एक डिक से लूँगी डिजर्ट पैसेज पैसेज, पैसेज, ओके, दो आया है और दो ही लिंगी okay okay yes or तो आज का दिन, आज का नंबर, like day 24, Monday, बहुत जदा शुब है, अज आज लक्षमिपुजन का भी दिन है, दिवाली है, स्टार्ट है, तो एक नई शुरुबात, एक प्रस्पर्टी जरूर आपके पास है, और डिजर्ट पैसेज, अभी आपको अगर लग रहा है कि आपके में कुछ अच्छा नहीं हो रहा है, तो ट्रस्ट, there is a divine plan, जो भी है divine plan, या universe, या उपर वाले की मज़े से ही सब कुछ हो रहा है, और आपके अच्छे के लिए हो रहा है, तो इस बात के उपर जरूर ट्रस्ट रखे, क्योंकि जो आपको चाहिए, इससे ज़दा important आपके ल leading position और आपके तरफ ऐसी, मानो के example ऐसे लगा कि जैसे आप किसी अंधेरे में हैं, आप किसी desert position में हैं, तो वो सारी चीज़ों से आपको निकलना है, और आपको इस तरह निकलना है कि आप leader बन के निकलना है, हो सकता है कि आपके promotion हो जाए, हो सकता है कि आपको कोई good news सुनने मिले, लेकिन कोई न कोई action आपको लेना है, जहां पे आपको अपने लिए stand लेना है, आपको अपनी energies में, negative होते बैठना नहीं है कि कुछ नहीं हो रहा, नहीं, आपको ऐसा कुछ सोचना है कि चलो, इसका कोई solution निकला जा सकता है, और definitely आपकी तरफ solution जरूर आएगा, अग आज बिल्कुल मतलब बिल्कुल अंदेखा करना है, नहीं, आज अब पूरी तरह, पूरी तरह अपने आप पर भरोसा करके, युनिवर्स पर भरोसा करके, अपने manifestations करने है, जो भी आपको लाइफ में चाहिए, उसी तरह आपको manifestation करने है, आज की दिल, दिन है like attracts like, तो definitely जो आप सोचते हैं, वही होता है, जितना आप positive affirmations करोगे, उतने ही आप जो भी चाहिए आपने life में attract करोगे, especially आज की दिन तो money या prosperity attract करने का दिन है, तो definitely आपकी life में prosperity आप जरूर मैनिफेस्ट करो, जरूर वो manifestation हो सकते है, spiritual growth, यहाँ पे आपको ऐसा कहा जा रहा है, कि कोई आपकी life में हो रही है, जो भी है, divine plan के हिसाब से हो रही है, तो please इसे डरे नहीं, बस इसे एक experience की तरह लेकर आपको अपनी spiritual growth करनी है, आपको spiritually grow होना है, मौका तो मुलेगा, लेकिन grow होने का काम आपका है, तो definitely हर चीजे, जैसे meditations हो, manifestations हो, यह जरूर यह सारी जो चीजे है आपके life में spiritual growth और आपके life में abundance जरूर लिख आएगी, और अगर आपका सवाल है कि क्या यह चीज हो पाएगी, कोई भी आपके मन में शायद सवाल है, उसका universe में शायद पहले सी ही answer yes दे दिया है, तो आपके मन में शायद जो भी सवाल हो, लेकिन उसका answer yes है, तो यह थी reading, I hope आपको कुछ guidance में लिए हो, like, share, subscribe करना ना गूले, और personal reading के लिए link description box में है, तो प्लीज कोई fake comment का जवाब ना दे, और आपका दिन बहुत शुबर है, यही मनका अमरा कर रही होने, और happy diwali, और angels आपका protect करे, आपके life में abundance and prosperity आजाए, बस यही universe से request है, और you meet भी यही है Thank you universe, thank you universe, thank you universe.